तो हेलो दस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले की 7500 सिचकों का जो है जारखन में सेवा समाप्त हो जाएगा तो उसी से रिलेटेड हम आपको पूरी जान करेंगे अगर आप इस चैनल पर नहे है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिज़े ताकि आने वाले इसी तरह की वीडियो आपको हर रोज मिला करेगी तो चलिए सुरू करते हैं तो यह है परभात कवर का साथ नमंबर का पेपर जिसमें 7500 सिच्चकों की सेवा होगी समाप्त जिया आप जो है 7500 सिच्चकों को सिच्चक के पद से हटा दिया जाएगा तो यह राची का पेपर है तो सिच्चक के अधिकार अधिनियम के तहत सिच्चक बनने के नियोंतम योगेता नहीं रखने वाले करिरत सिचकों को अब मौका नहीं मिलेगा अगर आपके पास सिचक का जो है नियुनतम योगेता मांगा जाता है वो अगर आपके पास नहीं है तो आपको जो है अब सिचक के पद से हटा दिया जाएगा तो यहाँ पर जो है केंद्रिय मंत्री के तो यहां पर बात आती है कि पहले 2017 में समय दिया गया था यानि कि पहले 2017 तक समय दिया गया था लेकिन इसके बाद समय को बढ़ा कर 31 मार्च 2019 कर दिया गया है ताकि आप सभी को मुखा मिले अगर आप सिच्छक हैं और आपके पास नियुंतम योगता नहीं है तो आपको कोर्स होती है अगर आपके पास नहीं है या तो फिर नियुंतम योगता नहीं है तो आपको आप जो है सिच्छक के पद से बिल्कुल ही यटा देया जाएगा या तो फिर आपके पास या-ड-AIDS कुछ होना चाहिए तो अब जो है वो सिच्छक नहीं पढ़ा सकेंगे यानि कि आगर आपके पास योगिता नहीं है तो आपको यहाँ पर पढ़ाने का मोका नहीं मिलेगा तो बात आती है आदेश में जहारकन के सरकारी और नीजी स्कुलों में जो है इसे पारा सिच्चक हैं जिनको जिनके पास जो की निम्तम सिच्चक के लिए जो है योगिता नहीं है तो यहाँ पर बात आती है जो या तो परिच्चा में सामिल नहीं हुए थे या फिर इंटर में 50% मार्क नहीं होने के कारण अगर आप आपकी जो है सिवा को समाप्त कर दिया जाएगा तो यहाँ पर बात आती है संपूरक परिच्छा में सफल होने पर भी नहीं दे सकेंगे सिवा यानि कि अगर आप संपूरक परिच्छा में सफल हुए है फिर भी आप जो है सिवा नहीं दे सकेंगे अगर आपके पास नि युन्तम योगिता को ले चुके हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी ख़बर है और नहीं लिए तो आप सभी के लिए जो है बहुत बूरी ख़बर है तो आज के इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजे अपने दोस्तों के साथ बैल आके इनको प्रिस्ट कर लिए ताकि आने वाले इसी तरह की वीडियो आपको हरोज मिला करें तो धन्यवाद दोस्तों जय हिंद जय भाराए